Good morning children. How are you all? Fine. Okay. I hope that you all are fine at home. Today we will do mobile number with activity. बच्चों, आज मैं आपको एक एक्टिविटी से मोबाइल नंबर लर्न करना सिखाऊंगी। बच्चों, पता है आप लोगों को, मम्मा चाहे पापा का किसी का नंबर आप लोग को हमेशा याद रहना चाहिए। तो चलिए आज मैं आपको सिखाती हूँ। यहाँ देखिए इस फोटो को, इसमें मैंने बहुत सारे फ्लावर्स बना रखे हैं। आप भी पेज में ऐसे ही बनाइएगा। अब देखिए बीच में जो है इसमें क्या करना है, आपको नंबर लिखना है अपने मम्मा चाहे पापा का। मैं शुरू करती हूँ। ये मेरा नंबर है, जैसे कि मान लीजिए मैम का नंबर है, कोई भी नंबर। तो शुरू करते हैं। इसमें देखिए कितने पेटल्स हैं, one two three four five and six. इसमें लिख देंगे सिक्स। इसमें कितने पेटल्स हैं, इसमें फाइव पेटल्स हैं, तो यहाँ लिख देंगे हम फाइव। इसमें कितने, इसमें फोर पेटल्स हैं, तो यहाँ फोर लिख देंगे। इसमें भी फोर है, तो यहाँ हम फोर लिख देंगे। इसमें कितने हैं, टू पेटल्स हैं, तो इसमें टू लिख देंगे। इसमें तो एक ही है, तो वन लिख देंगे। इसमें कितने हैं, इसमें फाइव है, one two three four and five, यहाँ फाइव लिखेंगे। इसमें कितने हैं, फोर हैं। इसमें कितने हैं, इसमें भी फोर हैं और इसमें टू है। तो बच्चों देखिए हर एक नंबर टेन डिजिट्स का ही होता है मोबाइल नंबर। तो इसमें मैंने जो जो नंबर है आपका इस तरह से लिख लीजिएगा। और उसके बाद हम क्या करेंगे, कलर करेंगे। मैंने रेड कलर लिया है, आप वाटर कलर ले सकते हैं, कोई और भी कलर ले सकते हैं। तो चलिए इसको हम कलर करते हैं, इसके पेटल्स को इस तरह से हम कलर कर देंगे। ये देखिए इस तरह से आप लर्न कीजिएगा मोबाइल नंबर, तो कभी नहीं भूलिएगा। बच्चों हमेशा नंबर को याद रखना चाहिए। ये देखिए है ना, ये देखिए ये फ्लावर हो गया, इसमें अंदर बीच में डिजिट लिखा हुआ है। इसी तरह से आप सारे फ्लावर्स को कलर कर दीजिएगा। आया ना मज़ा बच्चों? ये देखिए इस तरह से मेरा टू फ्लावर्स तैयार हो गया। आप इसी तरह से सारे फ्लावर्स को कलर कर लीजिएगा और इसको घर पर बनाकर सीखिएगा। मैं फिर मिलूंगी अगली बार।